इमानदारी के साथ मेहनत किये मजलिस के जितने भी चाहने वाले वरकर्ज है पूरे महराश्चा के अंदर जो 44 सीर जो लड़ा है इसके ओपर कड़ी मेहनत पिछले कहीं दिनों से करते आये है साही कोशिशे की गई कि M.I.M. का कैंडिडेट नहीं जीतना चाहिए विशेशकर औरंगाबाद में जहां पर N.C.P. के कैंडिडेट में पूरी ताखत लगा दी पूरा पैसा लगाया और ये पैसा हमें जानकारी मिली है कि ये सेना और भाजब की तरफ से पहुचाया गया थ का इन है कि ताके M.I.M. का वोटिंग पॉर्शन टेज काम किया जाए M.I.M. यहां से जीत नहीं पाए और उसका सीधा फायदा शेफसेना को मिले इसके लिए हर तरह की कोशिश है की गई लेकिन उसके बावजूद भी हमें पुरा यखिन है कि बहुत अच्छे नतीजे M.I कि अच्छे में पुछ M.I.M. के कारे काड़ा हो देशाच की जा रही थी कि करोड रुपिया यह लेकि आए थे और रात भर यह पैसों का खेल चलता रहा कि अलग-अलग इलाखों के अंदर जाना और वो इलाखे जो हमारे अपने गड़ है महां पे जाकर बच्छों के पुरी ताखत लगा रहे थे और सुभे जब वोटिंग शुरू होई और उन्होंने देखा कि इतना पैसा खर्च करने के बावजूद भी लोग जो है वो M.I.M. के साथ ही खड़े है वोट वो M.I.M. को ही दे रहे है तब उन्होंने है तो वाइलेंस के ओपर उतर आए वो M.I.M. को मार्पीट शुरू करदा लें दोपैर में तीन बजे वो मौमिन पूरे के हमारे बूत के ओपर गए वहाँ पर हमारा जो सेंटर था पॉलिंग सेंटर वहाँ पर जाके फर्मीचर का तोड़ कोड़ किये वहाँ पर हमारे कारे करताओं के साथ M.I.M. के साथ करताओं को मार्पीट करना शुरू करदा लें अर हद उस वक्त तक होगी जब हमारे कैंडिडेट के ओपर भी हमला करने की कोशिश करें तो हमने सोचा कि निया बहुत जादा हो गया है तो जब मैं उनको समझाने के लिए गया तो दोबारा हमारे ओपर फिर हमला करने की तो हम तो खामुश बैटने वाले नहीं है क्योंकि अगर इतना क्लियर CCTV फूटेज में होने के बहुजूद भी है अगर पुलीस कारवाई नहीं कर रही है एक्शन नहीं ले रही है तो हमको ऐसा लग रहा है या तो सत्ताधारी पक्ष ने बोल रखा है कि इनको खुली छू कि अगर धButija करें नहीं है ये इंकि अए था करने की इनकी आउखाट नही है और इनकी ताखत नहीं है और ये खभ्षाम्च में बहुदाु नहीं है और धकुर इंगाणाबस में और अगर सकते हैं को जो बहुद भी होगा उसके ह gj een तो कि हमारी करना हुग्ड़ को पक्ष पराइ स्कूल का जहां सभी अगपना चल रही थी, तो क्या ये मामला शुपी थी है। हम तो पहले से ही कहे थे कि हमको ये खुद जीतने के लिए नहीं आए थे। इनकी मनशा सिर्व शुरुआत से यही थी कि हमको हराया कैसा आजाए करके। और वो हराने के एरादे से ही आए थे कि किस तरह से माहुर कराब किया जाए। ताकि जो लेडीज है वो घरों के बाहर नहीं निकले बोर दालने के लिए ये सुभे से इनके यही हत्करड़े अपने जा रहे थे लेकिन हमने पहले से ही बोल रखा था हमारे कार्यकरताओं को कि हमको एलेक्शन जीतना है किसी भी तरह की कोई भी प्रतिक्रिया नहीं देनी चाहिए तो मैं तो शुकर अदा करता हूँ हमारे कौरे कार्यकरताओं के उन्हों ने इतना सयम बढ़ता और सयम बढ़तने की वज़े से आज इतने अच्छे माहोल के अंदर हुआ लेकिन ये जो कार्वाई इन लोगों ने किये है गुंडा गर्दी ये लोगों ने किये है कहीं न कहीं इनके उपर रोक लगने चाहिए है हमारी मांगे आप उहां गए उसके बादे आज़े हैं